हेलो बच्चो वेरी वाम वेलकम टो इस समयजिंग सेशन सो माई डियर स्टुडेंट्स तो आज इस लेक्चर में हम लोग जा रहे हैं ब्रेट्स रूल को आज पढ़ेंगे जो की बहुत ही जादा इंपॉटेंट कंसेप्स होता है तो इसोचलिए समझते हैं आज के लेक्चर में इसको सो ब्रेट्स प्रूल कैस्ब्रेट्स होता क्या है भेरेट्स रेट्स रेक्ट्स नतिकलि देखो क्या है यह को हम एक्जाम्पल के थुरू समझते हैं हमने यहां पर दो कार्बोकेटायन को यूज किया टू अंडर्स्टैंड ता बेट सुरूल क्या कहता है तो देखिए यहां पर यह दोनों कार्बोकेटायन क्या है है इस केसव में क्याक है भार करें तो दोनों कारबन यहां भी और यहां भी यहां भी शब्याच ऑदिटु इसा क्यूं बोला जाता है दो को depend करता है जैसे अगर sp2 हो जाएगा तो angle जो होगा दो bond के बीच वो angle होना चाहिए 120 along with bond angle जो molecule का geometry होना चाहिए वो होना चाहिए planar मतलब एक ही plane में आना चाहिए और जिसके वजह से इन दो reasons की वजह से क्या है कि यह जो bicyclo compound है यह एक plane में नहीं आ पाता है और दूसरी चीज़ की जो angle होता है 120 sp2 के लिए वो भी नहीं हो पाता है and hence जो molecule है उसके अंदर angle strain बहुत जादा आ जाता है बहुत जादा angle strain आ जाता है और बहुत जादा अगर angle strain आ जाता है तो ऐसे case में क्या होगा molecule stability घड़ जाएगा तो यही चीज़ है कि यहाँ पर जो कार्बो के टायन है यह क्या है sp2 है और जो की less stable है अगर हम stability की बात करें तो यहाँ पर second जो है ज्यादा stable है और क्या है तो ब्रेट सुरूलिक लेकते हैं लोग कि according to this according to this breeze heat breeze heat carbon should not be should not be sp2 hybridized तो hybridization जो है breeze heat carbon का यह sp2 नहीं होना चाहिए क्लियर है तो चली एक और example समझते हैं इसके concepts पर यहाँ हमें इस कार्व एनायन की stability की बात करना है तो यह जो कार्व एनायन है यह जो कार्व एनायन है इसकी stability के अगर हम बात कर रहे हैं तो अब हमें बताना है ए और बी में ज्यादा stable कौन है ए और बी में ज्यादा stable कौन है clear चली तो ए और बी में देखो हम अगर stability की बात करें तो क्योंकि यहाँ पर negative charge कहां है breeze heat carbon पर है और जब यह resonance में जाएगा तो इस carbon का जो hybridization हो क्या होगा sp2 होगा मतलब कि जैसे ही यह resonance में गया at the same time कि यहाँ पर जो है strain काफी जादा बढ़ जाएगा यहाँ जो है strain काफी जादा बढ़ जाएगा बट यहाँ पर ऐसा कुछ case नहीं है कि अगर यह resonance में जाता है तो कुछ like angle strain का कुछ issue आता है according to bread's rule क्या हो जाएगा यह highly unstable होगा it means कि यह जो carbon ion है यह resonance में इसकी जो tendency है जाने की वो काफी कम है जो resonance में जाने की जो tendency है that is very very less but in this case वो चीज नहीं है because यहाँ पर breeze head carbon नहीं है तो इसको hybrid digestion से कोई मतलब नहीं है और यह आसानी से resonance में यहाँ पर participate कर सकता है it means कि यह जादा delocalize होगा जादा stabilize होगा and यह कम delocalize होगा कम stable होगा so यहाँ पर भी stability के अगर बात करें तो B का stability A से जादा होगा तो यह रही bread's rule के बारे में तो हम आगे के lecture में आगे भी देखेंगे so कर कुछ भी समस्या है कोई भी problem है please comment box में जरूर बताईए so then thank you so much have a good day बच्चो बच्चो